हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पे कमेंट कर देना और वीडियो को बहुत सारा प्यार देना। आ जाते हैं सीधा ही पिछले एपिसोड की तरफ और बात कर लेते हैं पिछले एपिसोड में क्या हुआ था। तो btth sequel के पिछले एपिसोड में हम लोगों ने देखा हुआ होता है कि जो यान पहुंच गया होता है एंट्रेंस गेट की तरफ, जहां जो यान की फाइट स्टार्ट हो चुकी थी एल्डर लिन बाओ के साथ। लिन बाओ जो होता है वो चौड़ में पहले तो जुआन को काफ़ी कुछ कहता है, ये कर देंगे वो कर देंगे ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे। जुआन कहता है ठीक है यार, सो सकता है, बड़े लोगों कर सकते हो। लेकिन जब वो अपना ऑरा अनलेस करता है जुआन को पसंद नहीं आता। जुआन अपना भी ऑरा अनलेस करता है, कहता है भाई सेम सेम। जो देख एल्डर कहता है लेकिन बेटा मैं एज में तुझसे बड़ा हूँ। जो देखकर जुआन कहता है मेरा भी बड़ा है, है भी जुआन रूलर, साले पूरा डाल दूंगा। देन हम देखते हैं कि इनके बीच हो जाती है घमासान फाइट स्टार्ट, जहां यहाँ से ले एल्डर लाओबा, क्या नाम था इसका, लिन बाओ, यहाँ से जोयान दे दनादन दे मुक्काला दे घुसाला दे दनादन दे दनादन दे दनादन। लेकिन होता यही है रिजल्ट की जोयान एल्डर लिन बाओ को पेल कर साइड में लगा देता है। अब एल्डर लिन बाओ की लंका लगने के बाद जो एटीट्यूड था वो तो खत्म हो गया था, लेकिन रस्सी जल गई बल नहीं गया वाला बाधा रह जाता है ना। लिन बाओ अभी भी एटीट्यूड के साथ कहते चलो सब मिलकर इसे मार दें, लेकिन तभी पीछे से बाकी के जो एल्डर होते हैं वो आ जाते हैं, जिसे देखकर जो वहाँ के डिप्टी लीडर होते हैं वो तुरंत ही कहते हैं आप लोग यहाँ पर क्यों हैं। जो देखकर बस बाकी के सभी लोग बताते हैं कि ये जो लौंडा है ना ये भाग कर आया है, इसी को पकड़ने के लिए यहाँ पे आ रहे हैं। जो देखकर एल्डर तुरंत ही कहते हो, जिसके बाद वो बताते हैं कि लिन बाओ को भी इसने बुरी तरीके से पेला है। तो एल्डर के साथ जोयान के साथ इल, लिनबू नाम का एक एल्डर लड़ने लगता है। लिनबू को भी जोयान जो धुई धुआ पीटता है ना उसका थोबड़ा सुझा देता है और कुछ और भी। लेकिन मामला भी खत्म कहाँ होना था। लिनबू पिटने के बाद तुरंत ही अपने बगल में तुरंत ही कहता है भाई चल मिलकर इसे पीटते हैं, अकेले तो ये मेरे बस का भी नहीं है तेरे बस का भी नहीं है, लेकिन साथ में मारेंगे मजा आएगा। अब पता नहीं ये साथ में मार पाते हैं या अपनी मरवाते हैं, अ, म, म, मतलब खुद मार खाते हैं, जो भी होगा अब इस एपिसोड में होगा। तो आओ चलते हैं बिना किसी बेवकूफ़ी और हम्म, कैरी मिनाटी के साथ। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में लिनबू की बहुत बुरी तरीके से पिटाई के बाद लिंसी यहाँ हवा में अपेयर हो चुका होता है, जिसकी पावर होती है इंटरमीडिएट 5 स्टार डाउडी, जिसकी पूरी बॉडी से गोल्डन लाइट निकल रही होती है। और वो जोयान की तरफ देखते हुए कहता है जोयान तुम्हारा गुड टाइम एंड हुआ और अब तुम्हारी मौत तुम्हारे सामने खड़ी हुई है। जिसके बाद लिंसी चार्ज करता है 9 स्पेयर स्पिन किल, जो कि सबसे पावरफुल अटैकों में से एक था, जिसे देखकर लिंगबू और बाकी के जो एल्डर्स होते हैं वो हैरान हो गए होते हैं और जल्दी उनकी आंखों में एक क्रूअल इंप्रेशन होता है। उन्हें पता था कि लिंसी जो ये बैटल स्किल यूज कर रहा है वो नॉर्मली इस बैटल स्किल को यूज नहीं करता, और जहां तक इस बैटल स्किल की बात आती है तो जब भी उसने इसे बैटल स्किल को यूज किया है सेम लेवल का अपोनेंट कभी भी इसे आसानी से झेल नहीं पाया, यहां तक कि वो हमेशा इसके हाथों मारा ही गया है या हैवीली इंजर्ड हो गया है। इसके अलावा उनके अकॉर्डिंग ये जो बैटल स्किल है हाई लेवल के बैटल स्किल्स में से एक है, जिसका भी लेवल 5 लेवल के बैटल स्किल तक पहुंच चुका था।
हालांकि बैटल काफी पावरफुल था, लिंसी की पावर भी पावरफुल थी, दोनों का कॉम्बिनेशन और ज्यादा पावरफुल था। साथ ही इस स्पीयर से निकलने वाली येलो लाइट कंटिन्यू कंडेंस हो रही होती है, जिसे देखकर लिंसी के चेहरे पर जो स्माइल थी वो क्रूअल पे क्रूअल होती जा रही थी। दूसरी तरफ जो यान भी कहता है ऐसा लगता है कि अब मुझे भी थोड़ा सा बैटल में अपने बैटल स्किल्स को शार्प करके ट्राई करना चाहिए कि क्या मैंने अपने बैटल स्किल्स में कुछ इंक्रीमेंट किया है या मैं अभी भी बहुत पीछे हूँ। जॉन ने देखा था आसपास का प्लेस काफी बुरी तरीके से हिल रहा होता है और जो यान को भी हल्का सा धक धक महसूस हुआ था इस गोल्डन लाइट से, जो कि व्हाइट को भी क्रैक कर रही थी। यान लिंसी का जो चेहरा होता है वो क्रूअल होता है, स्पष्ट तौर पर वो जो यान को कोई टाइम देने का इरादा नहीं रखता था। वो तुरंत अपने हाथ को नीचे लहराते हुए भाले की नोक पर लाइट डॉट को कंडेंस करना शुरू कर देता है। आसपास के जो एरिया होती है उसकी जो बैटल कोई होती है वो भी यहाँ पे धुंधली हो चुकी थी, मानो जैसे इस लाइट डॉट ने जो गोल्डन कलर का था सारी की सारी एनर्जी अब्जॉर्ब कर ली हो। जिसके बाद आसमान फटने जैसी आवाज आती है और जहां से भी ये गोल्डन लाइट गुजर रही होती है एक गोल्डन निशान छोड़े जा रही होती है। यहाँ तक कि नीचे के एक बड़े से स्क्वायर में बड़ा सा गड्ढा भी खुद गया होता है, जो सैकड़ों हजारों नीले स्टोन जो दिखाई दे रहे थे उन्हें पत्थर से पाउडर में तब्दील कर देता है। साथ ही ब्लैक गोल्डन स्पीयर जहां से भी गुजर रहा होता है अनगिनत लोगों की खोपड़ी एकदम सुन्न महसूस कर रही होती है, क्योंकि ऐसी लड़ाई सचमुच में डरावनी थी। दोस्तों जोयान भी अपनी आंखों की पुतलियों के साथ इस गोल्डन लाइट को अपनी तरफ आता हुआ देखता है तो अब सीरियस हो चुका होता है और एक गहरी सांस लेता है। लेकिन जॉन के चेहरे पर कोई भी डर नहीं होता, वो इसलिए था क्योंकि जॉन ने पहले से ही इनफाइनाइट डेथ ऑफ रेनकार्नेशन देख चुके थे, जिससे जॉन की स्पिरिचुअल पावर हाई लेवल पर पहुंच चुकी थी और रेनकार्नेशन के साथ जो यान की समझने की जो ताकत थी वो भी अनगुणत गुना बढ़ चुकी होती है। साथ ही अब जोयान कुछ टाइम के लिए लिंसी के नाइन स्पेयर स्लैश का सामना करते हुए फॉरबिडन गेट को एक्टिवेट करने के बारे में सोच रहा होता है और फॉरबिडन गेट को यूज करते हुए जॉन अपनी नई समझ का यूज करना चाहता था। जिसके बाद जॉन जहां पे खड़ा हुआ होता है वहीं पे खड़ा रह जाता है, जैसे मानो वो कोई मिस्टीरियस सिचुएशन में चला गया हो। लेकिन जो यान के हैंडप्रिंट साइन तुरंत ही चेंज होने लगते हैं, जिसके बाद जॉन की जो बंद आंखें होती है अचानक ही खुल जाती है और धीमी डांटती हुई आवाज आती है, फॉरबिडन गेट अपीयर। जोयान की आवाज के साथ पूरा का पूरा जो वाइड होता है वो अचानक फट गया होता है। वाइड के फटते ही एक स्ट्रॉन्ग एसेंट ऑरा चारों तरफ बिखरने लगता है। इस टाइम पे जोयान जो क्रॉस लेग करके बैठा हुआ था वो पूरी तरीके से अनजान था। ऐसा लग रहा था कि जैसे उसने अपने फॉरबिडन गेट को अपीयर होते देखा ही नहीं। उसके फोरहेड से काफी ह्यूज अमाउंट में जो स्पिरिचुअल पावर होती है वो कंटिन्यू बाहर निकल रही होती है और उस क्रैक हो चुके प्लेस की तरफ जा रही होती है। जिसके बाद देखते ही देखते एक इल्यूजनरी गेट अपीयर हुआ था जो धीरे धीरे ठोस होता जा रहा होता है। जिस टाइम पे यह फॉरबिडन गेट अपीयर हुआ था वो जो प्लेस होता है जहां जो यान था या फॉरबिडन गेट वो पूरा गोल्डन हो गया था। जिसके बाद फॉरबिडन गेट से एक स्ट्रॉन्ग सक्शन फोर्स रिलीज होता है, जिससे वो जो एरिया था यह बुरी तरीके से कांपने लग गया होता है। एरिया कांप रहा होता है, साथ ही साथ जो लोग इसे देख रहे होते हैं वो भी बुरी तरीके से डर चुके होते हैं। ऐसा महसूस हो रहा होता है जैसे मानो यहाँ का जो एरिया है, यहाँ की जो कुई है, सब कुछ उबल रहा हो। ये लगभग उन्हें मौत का एहसास दिला रहा था, जिसके बाद पूरे के पूरे इस एरिया के अंदर बैटल देख रहे सभी लोग पूरी तरीके से शांत हो चुके होते हैं। यहाँ तक कि फाइव स्टार डाउडी का इंटरमीडिएट लेवल का वॉरियर उसे भी अपने दिल में एक स्ट्रॉन्ग हार्ट बीट का फ्लक्चुएशन महसूस होता है, जैसे कि उसका दिल कांप रहा हो। वो वास्तव में उम्मीद नहीं कर सका था कि जो यान जो फाइव स्टार के डाउडी लेवल के स्टार्टिंग लेवल पर है, वो वास्तव में ऐसे किसी स्ट्रॉन्ग बैटल स्किल का यूज कर सकता है जो फाइव स्टार फाइटिंग गॉड के इंटरमीडिएट लेवल के बंदे को डरा सकता है। इन लोगों के मुंह से सिर्फ एक ही वर्ड निकला था कि ये आदमी है या राक्षस। जहां तक हुआंग नाम का पर्सन था और बाकी के सभी लोग वो इस अजीब घटना को देखकर हैरान रह गए होते हैं। सभी की बॉडी कांपने लगी होती है। इनमें से कोई भी उम्मीद नहीं कर पा रहा था कि फाइव स्टार के स्टार्टिंग लेवल का बंदा इतना क्रूअल हो पाएगा। साथ ही सभी जिनके विचार थे कि लिंसी आसानी से जॉन को हरा देगा, उन सभी के विचार बदल चुके होते हैं। अब ये कहना मुश्किल था कि कौन जीतेगा कौन हारेगा। लोगों के बीच कानाफूसी होने लगी होती है, लेकिन जो यान के इंप्रेशन में कोई बदलाव नहीं था। लिंसी अभी भी दूर है, लेकिन वो जो यान के अटैक से निकलने वाली कोल्ड इंटेंट को महसूस कर रहा था। दूसरी तरफ जॉन की आंखें जो एक्सट्रीमली कोल्ड होती है, जिसके बाद उसकी उंगलियां अचानक ही हिली थी और उसके पीछे आसमान में अचानक ही कई क्रैक फट जाते हैं और वो गेट अपेयर हो जाता है, जिससे सक्शन फोर्स जनरेट हो रहा था। ये गेट जब अपेयर हुआ था तो ऐसा महसूस होता है जैसे मानो आसपास के एटमॉस्फेयर की सारी की सारी एनर्जी, स्पिरिचुअल पावर इस गेट ने सोख ली हो। साथ ही इसका जो एरिया होता है वो कंटिन्यू एक्सपेंड हो रहा होता है और इसके बाद आती है आवाज बूम। गोल्डन लाइट वाला ये गेट और ज्यादा स्ट्रांग हो चुका होता है। साथ ही एज्योर कलर का क्रोन डिल के शेप का एक एज्योर स्टोन मैदान पर जाकर गिरता है और परत दर परत ढह जाता है। यहाँ धरती हिल रही होती है और मैदान में किसी ने भी ढहे हुए इस मैदान को नहीं देखा था। सभी ने लिंसी की ओर देखा। उनकी आंखें तेजी से फैल रही होती है और गोल्डन गेट की तरफ देख रही होती हैं। लिंसी की आंखों में भी सदमा होता है। उसे उम्मीद नहीं थी कि जो फ्लेम अटैक उसने पहले किया था, यानी जोयान ने जो फायर लोटस की फ्लेम का अटैक किया था, वो वास्तव में जो यान दोबारा भी कर सकता है। साथ ही जॉन अभी भी ऐसे पावरफुल बैटल स्किल यूज कर सकता है, यानी वास्तव में ये अभी भी जॉन की लिमिट नहीं थी। साथ ही साथ ये अटैक उसकी जान में खतरा लाने के लिए भी कैपेबल था। हालांकि वो हैरान रहता है, लेकिन लिंसी घबराया नहीं होता। इस समय डॉज करने की तो कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं थी। वो केवल कठिनाई से ही इसके अगेंस्ट फाइट कर सकता था, ये उम्मीद करते हुए कि वो इसे रोक पाएगा। हालांकि उसके दिल में उम्मीद थी, लेकिन अभी भी ये स्ट्रॉन्ग उम्मीद नहीं थी। उसका नाइन स्पेयर और जोयान का फॉरबिडन गेट देखना जरूरी था कि कौन ज्यादा स्ट्रांग है। यहाँ पे लिंसी के मुंह से तुरंत ही ब्लड की एक ड्रॉप निकलती है और उसके मौजूदा स्पेयर के अंदर चली गई होती है और अचानक ही जो ब्राइट लाइट वाला डॉट होता है वो गोल्डन से रेड ग्लो होने लगता है, जिसके बाद लिंसी तुरंत ही कहता है continue nine kill one shot spirit capturing spear. जैसे ही लिंसी ने यह चिल्लाया होता है वो अपने हाथ के स्पेयर को भारी पावर के साथ बाहर की तरफ छोड़ देता है। उसकी इतनी पावरफुल फाइटिंग हुई और उसके बाद ब्लड एसेंस, ब्लड एसेंस की पावर, साथ ही रेड लाइट जो गोल्डन थी वो रेड हो चुकी थी और अपने आप में बेहद क्रूअल और डेमोनिक लग रही होती है। जैसे ये जायंट रेड रेज आती है अनगिनत निगाहों के नीचे वो आसमान को फाड़ते हुए जाकर चैन के गोल्डन गेट से टकराती है। दोनों के बीच टक्कर और एक बूम की आवाज। इस टाइम पे जोयान का जो फॉरबिडन गेट था इस स्पेयर के आगे आराम से फाइट कर रहा होता है और इससे कंटिन्यू सक्शन फोर्स निकल रहा था जो स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग और स्ट्रॉन्ग होता जा रहा था। यहाँ तक कि लिंसी के इतने पावरफुल अटैक के बाद भी फॉरबिडन गेट को बाल बराबर भी फर्क नहीं पड़ा था। हाँ सही सुना आपने, बाल बराबर भी फर्क नहीं पड़ा। यहाँ तक कि उसके ब्लड एसेंस के साथ वो जो गोल्डन लाइट रेड हुई थी वो भी अब कदम दर कदम पीछे हट रही होती है। लिंसी भले ही अपनी ताकत फाइव स्टार इंटरमीडिएट लेवल तक पहुंचा चुका हो, लेकिन उसके अटैक की जो सबसे स्ट्रॉन्ग ताकत थी अभी भी उतनी पावरफुल नहीं थी जितना उसने उम्मीद की थी। जो देखकर जुआन तुरंत ही कहता है, क्या तुम्हारे पास केवल यही मात्र एक बैटल स्किल है? अगर यही है तो मुझे लगता है कि यह लड़ाई मैं जीत चुका हूँ। जोयान के लिए फॉरबिडन गेट को अपेयर करना कोई आसान काम नहीं था। इसमें जोयान की अपनी स्पिरिचुअल पावर खत्म हो रही थी और उसका चेहरा पीला पड़ चुका था, लेकिन अभी भी उसकी जो फाइटिंग कोई और ऑरा होता है वो काफी रिच लग रहा था। साथ ही जोयान की जो आवाज होती है वो थंडर स्ट्राइक की तरह, जिसके बाद जोयान अपने हैंडप्रिंट साइन को चेंज करने लगता है और अचानक ही फॉरबिडन गेट के चारों तरफ के वॉर्टेक्स घूमना शुरू हो जाते हैं, जिससे आसपास के एरिया और उस ब्लैक स्पेयर के अंदर की स्पिरिचुअल पावर को इस फॉरबिडन गेट द्वारा खींचा जाने लगता है। जैसे ही उसका ब्लैक स्पेयर उसकी ब्लैक लाइट इस फॉरबिडन गेट द्वारा अब्जॉर्ब की जाती है, लिंसी के मुंह से चीखें निकल गई होती हैं और स्पेयर की नोक में जो लाइट थी वो भी ग्लो होना कम हो चुकी होती है। जिसके बाद जॉन कहता है, तो तुम्हारे सबसे पावरफुल अटैक को मैंने ब्रेक कर दिया, अब मुझे बताओ और कौन है, क्या कोई और मुझसे लड़ना चाहेगा? जॉन कदम दर कदम आगे बढ़ रहा होता है और उसके पीछे जो गोल्डन गेट था वो अभी भी तमतमाता हुआ खड़ा हुआ होता है, मानो जिसने भी जॉन को रोकने की कोशिश की गोल्डन गेट उसकी लंका लगा देगा। यहाँ तक कि अगर जॉन एक थॉट के साथ लिंसी की स्पिरिचुअल पावर पर टारगेट कर दे तो लिंसी चाहे कितना भी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो, फॉरबिडन गेट उसकी बॉडी में नीचे से हाथ डाल के कलेजे से आत्मा निकाल लेगा। यहाँ पे सभी लोग जो फाइट देख रहे थे वो हैरान थे कि जॉन ने वास्तव में लिंसी को हराने के लिए सिर्फ एक बैटल स्किल यूज किया, जबकि लिंसी का पावर लेवल उससे आगे था। फिलहाल सभी ने जुआन की तरफ देखा होता है और उसके खतरनाक बैटल स्किल को, जिसे वो सेम लेवल पर या फिर अपने से क्रॉस लेवल के वॉरियर पर यूज करके उसे हरा सकता था। यहाँ तक कि सेम लेवल के जो वॉरियर होते हैं या उससे नीचे के, वो तो जोयान की तरफ फाइट करने का सोच भी नहीं रहे होते। तभी इस टाइम पे एक पर्सन की आवाज सुनाई देती है, ये तो जायंट स्पिरिट गेट है, लाइट स्पिरिट गेट या सोल स्नैचिंग गेट, जो कि सोल स्नैचिंग एम्परर जियो युआन की फॉरबिडन टेक्निक है और ऐसा लगता है कि इसे कहा जाता है फॉरबिडन गेट। यहाँ लोग अचानक ही बड़बड़ाने लगते हैं और चौंक गए होते हैं। सभी में डिस्कशन शुरू हो चुका होता है। वो तुरंत ही कहते हैं जियो युआन का popular battle skill forbidden door ये इस काले कपड़े पहने हुए कल मुहे लड़के के पास कैसे हो सकता है? मैंने सुना था कि जियो युआन को ये बैटल स्किल एक एशियन टॉम से मिला था जो बेहद पावरफुल था और ये खास तौर पर लोगों की सोल को चोट पहुंचाने के लिए डिजाइन किया गया था, जिससे डिफेंस कर पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है। जो देखकर बाकी के लोग भी कहते हैं ये सही है, ये सही है, मैंने भी सुना था, मैंने भी सुना था, हाँ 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 हाँ, ये तो फॉरबिडन गेट जियो युआन का हिडन बैटल स्किल है, लेकिन हमारे सामने वाला पर्सन इसे कैसे यूज कर सकता है? वो तुरंत ही कहता है भाई क्या उसका जियो जुआन से कोई लेना देना हो सकता है? यहाँ पे तो बिल्कुल चर्चाएं साथ में आसमान पे हो चुकी होती हैं। माहौल काफी लाइवली लग रहा होता है और नीचे के सभी लोग उनके डिस्कशन का सामना करते हुए जो यान का जो चेहरा था वो अभी भी काफी शांत होता है। सेम भाई same battle of magic world के राइटर के जैसा। भाई बहन के घोड़े, भाई तू अगर मेरा वीडियो देख रहा है यार चैप्टर आगे अपलोड कर दे भाई। वो तीन चार लड़कियां आई हैं उनके बाद क्या हुआ, इनमें से कोई जो यान को भी मिलेगी कि नहीं मिलेगी? तेरी माँ को प्रणाम साले। भाई यार देख यार, तू अगर वीडियो देख रहा है तीन चार, तीन चार नहीं पाँच छह, छह नहीं आठ नहीं दस बारह चैप्टर एक साथ अपलोड कर। मेरे को तेरी स्टोरी पसंद आ रही है, मैं उसे एक्सप्लेन करेगा। अब चैप्टर अपलोड कर दे भाई। साला कैसा टाइम आ चुका है, मुझे चैप्टर अपलोड करने के लिए कहना पड़ रहा है। सालो मुझसे वीडियो अपलोड करने के लिए कहा करते थे तुम कभी, थोड़ी सी इज्जत रख ले भाई। चलो आओ नोवेल में लौट के आओ। यहाँ पे चर्चाओं का जो सिलसिला होता है वो गूंज उठा होता है, लेकिन जॉन के चेहरे पर तो कोई भी इंप्रेशन नहीं होते। यहाँ तक कि जो यान और लिंसी के पावरफुल अटैकों का इम्पैक्ट हजारों मील दूर लिन फैमिली के मजबूत लोगों ने भी महसूस किया था। यहाँ तक कि लिन फैमिली का हर एक स्ट्रॉन्ग पर्सन एक एक करके यहाँ पे आया था और सामने की टूटी फूटी जर्जर हालत को देखकर, अपने एल्डर्स की झुकी हुई भौहों को देखकर और खून से लाल पीले हो चुके एल्डर्स की रेपुटेशन को देखकर वो काफी हैरान हुए होते हैं। साथ ही साथ सीधी सी बात थी कि जिस पर्सन ने भी ऐसा किया उसे दी जाएगी मौत की सजा, क्योंकि न केवल उसने लिन फैमिली को हर्ट किया बल्कि ब्लड रियलम में आके लिन फैमिली के घर में आकर उसे हर्ट किया। इसकी तो सिर्फ एक ही सजा थी और वो थी मौत। इस टाइम पे जो पावरफुल लोग आए थे उनमें से कुछ तो बेहद गुस्से में होते हैं। आखिरकार उनके लिए तो ये उनके चेहरे पर थप्पड़ और लिन फैमिली का अपमान था। हालांकि लिन फैमिली को कई सारे ग्रुप्स में डिवाइड किया गया था, लेकिन लिन फैमिली के सभी के सभी मेंबर्स लिन फैमिली के लिए वफादार हैं और लिन फैमिली के चेहरे और रिस्पेक्ट को बनाए रखने के लिए वो पूरी कोशिश करते हैं। तभी एक आवाज आती है, कौन है?
जो इतना ब्रेव है कि तुम मेरे लिन फैमिली के दरवाजे में आकर मेरे लोगों को धमकाने की हिम्मत करते हो। यह जो आवाज़ होती है कब्र में लेटे हुए किसी खूसट बुढ़े की लग रही होती है, जिसने मस्त तीन चार बाइन की बोतल मार रखी हो टुन्न अंदाज में। तभी इसी टाइम पे दर्जनों भर लोग लगभग हवा में लटके हुए काले कपड़े पहने पर्सन को देखते हैं। बूढ़े आदमी ने सभी मैदान पर सभी की निगाहों को फॉलो करते हुए जो यान की तरफ़ देखा होता और बिना किसी हलचल के उसे समझ में आ गया था कि यह टल्ली लौंडा ही है जिसने उसके क्लेन के कल मुहे एल्डर्स का मुँह सच में काला कर दिया। जो ये ओल्ड पर्सन होता है, ये लिन फैमिली का ग्रेट एल्डर था, क्योंकि उसने यहाँ पे लिंसी को हेविली इंजर्ड देखा था। इसीलिए अगर वो यहाँ पे अब नहीं आता तो वास्तव में ये उसकी पोजीशन पर सवाल उठाने जैसा हो जाता। हालाँकि यहाँ पे खूसट बुढ़े के आते ही लिंसी का तो औकात और औरा बढ़ चुका होता है और वो जोयान को गुस्से में क्रुएल्टी के साथ देख रहा था और उसकी बॉडी का किलिंग इंटेंट चारों तरफ़ से होने लगता है। ऐसा लग रहा था कि लिंसी यहाँ पे जोयान को मार देना चाहता है, शायद इसलिए क्योंकि जोयान ने लिंसी को हरा दिया था। लिंसी को जोयान से नफरत हो चुकी थी। जोयान भी यहाँ पे इस चीज़ को नोटिस करता है और जोयान का मूल इरादा यहाँ पे लिंसी को ऑन द स्पॉट मार देने का था। जोयान फ्यूचर के लिए कोई भी नफरत नहीं छोड़ना चाहता था, क्योंकि इस किलिंग इंटेंट को देखते हुए ये लिंसी फ्यूचर में जोयान के लिए खतरनाक हो सकता था। भले इसकी कीमत चुकाने के लिए जोयान को इस ओल्ड पर्सन की जो अभी अपेयर हुआ है उसे अपमानित करने की उसे अपमानित भी करना पड़े तो भी जोयान यहाँ पे इसकी परवाह नहीं करेगा, चाहे यहाँ पे उसे ग्रेट एल्डर के सभी लोगों को ही क्यों ना अपमानित करना पड़े, आज उसे इसे मारना ही होगा। जिस टाइम पे ओल्ड एल्डर जॉन की तरफ़ ध्यान नहीं दे रहा था, जॉन थंडर स्पीड का यूज़ करते हुए सीधा ही लिंसी के ऊपर आकर उसके खोपड़े के थोपड़े पर अपना थप्पड़ जमा देता है, जो देखकर मैदान में मौजूद हर लोग हैरान हो चुके थे। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि जॉन इतना ज़्यादा ब्रेव और करेजफुल होगा, यहाँ तक कि लिन फैमिली के इतने सारे स्ट्रॉन्ग लोगों के सामने जॉन लिंसी को धमकाएगा, उसे मारेगा और उस पर अटैक करेगा। यहाँ तक कि शायद लिंसी ने भी ऐसा कभी नहीं सोचा होगा कि जॉन वास्तव में एल्डर के सामने उस पर अटैक करेगा, लेकिन अब तक देर हो चुकी थी और उसके पास अब डॉज करने का टाइम नहीं था। और जो यान ने एक थप्पड़ मारकर लिंसी की खोपड़ी की झोपड़ी अलग कर दी होती और उसकी लाइफ की जीवन लीला भी समाप्त। हालाँकि ओल्ड मैन तुरंत ही डॉज करते हुए, आई मीन अपीयर होते हुए लिंसी के पास आता है, लेकिन बैड लगता कि उसे देर हो चुकी थी, जिसके बाद वो जॉन को दूर जाते हुए देखता है तो अचानक ही आई मीन वो अचानक ही जो यान की तरफ़ देखता है तो वो तुरंत ही कहता है कितना क्रूअल लड़का है। दूसरी तरफ़ इस एल्डर की नज़रों के जवाब में जॉन अभी भी शांत था। वो तुरंत ही कहता है, लड़के तुमने न केवल मेरे लिन फैमिली के घर के दरवाजे पर गश्त कर रहे हमारे एल्डर्स को इंजॉय किया, बल्कि तुमने मेरे लिंसी के जैसे एक एल्डर को मारने की भी हिम्मत की, वो भी खास तौर पर ब्लडलैंड के अंदर और हमारी मैपल मून क्लिफ में, जो कि हमारी लिन फैमिली का फैमिली एरिया है। आप हमें उकसाने की हिम्मत करते हैं। मुझे कहना होगा कि आप बहुत बहादुर हैं। यहाँ ओल्ड मैन ने जो कहा था उसका मतलब तो साफ़ था कि जॉन काफ़ी ज़्यादा ब्रेव है, लेकिन इसका एक हिडन मतलब भी था कि बेटा तेरी ब्रेवरी आज यहीं खत्म और जीवन लीला भी। हालाँकि इससे पहले कि जॉन जवाब दे पाता, एल्डर तुरंत ही कहते हैं, लड़के चाहे कुछ भी हो, आपने गलती की है और आपको इसे एक्सेप्ट करना ही होगा। और इतना कहते हुए एल्डर अपने थुलथुले पेट को लेकर जो यान की तरफ दलदल घोड़ी की तरह दौड़ने लगता है। एक बात तो साफ थी कि एल्डर जो ये दलदल घोड़ी की तरह दौड़कर जो यान की तरफ जा रहा था, ये जुआन को मार देना चाहता था, लेकिन अजी घंटा आसमान में अचानक ही बड़े से इम्पैक्ट के साथ बूम की आवाज आती है जो धीरे धीरे चारों तरफ फैल चुकी थी। यहाँ तक कि अभी ओल्ड मैन ने जो एक्शन लिया था, जो यान को महसूस होता है कि उसके सामने का जो एल्डर है वो लिन फैमिली के स्ट्रॉन्ग लोगों में से एक ग्रुप का लीडर था। यहाँ तक कि जॉन अपनी बॉडी में महसूस किए गए और को महसूस करते हुए बता सकता था कि ये काफी पावरफुल होना चाहिए। जो यान के अकॉर्डिंग इस एल्डर की पावर कम से कम सिक्स स्टार के आसपास होगी, लेकिन उसके सामने का जो खूसट बुढ़ा है वो लिन जुआन जितना स्ट्रॉन्ग नहीं है। आखिरकार लिन फैमिली के सेकेंड एल्डर के तौर पर लिन जुआन की ताकत सेवन स्टार डाउडी लेवल के लेट स्टेज पर पहुंच चुकी है और वो लिन फैमिली की जनरेशन में सबसे पावरफुल पर्सन है, जबकि उसके सामने का जो पर्सन है वो क्लेन के ग्रेट एल्डर लिनबा के डिसेंडेंट में से एक है, जो कि एक सीनियर एल्डर है और इसकी ताकत लिन जुआन से अभी भी कम है। हालांकि ये जो यान ने अंदाजा लगाया था। तभी जॉन कहता, तुम बेशर्म हो, अगर तुम वास्तव में किसी पर हिडन तौर पर अटैक करते हो तो तुम्हें एक मजबूत आदमी कैसे माना जा सकता है। जो यान को यहाँ गुस्सा आ चुका था जब उसने देखा कि एक खूसट बुड्ढा जिसकी ताकत उससे ज्यादा है वो यहाँ उसके ऊपर अटैक करने की हिम्मत करता है। जो देखकर एल्डर तुरंत ही कहता है, हिडन अटैक? तो क्या तुमने जो हत्या की वो हिडन अटैक नहीं था? तुम्हारे पास ये कहने का क्या तरीका है? मैं भी बस तुम्हें कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा हूँ। ओल्ड मैन यहाँ उदास होकर जॉन को देख रहा होता है और उसके चेहरे पर एक चंचल स्माइल होती है। ओल्ड मैन के वर्ड्स को सुनकर जोयान जो उदास था वो तुरंत ही कहता है, वो मुझसे स्ट्रॉन्ग था, मैंने बस मौके का फायदा उठाया। साथ ही इसके अलावा आपको ये भी नहीं पता कि यहाँ कौन सही है और कौन गलत। मुझे लगता है कि यह डेड लिंसी और आप मिले हुए हैं, वरना इस हिडन अटैक का क्या ही मतलब था। जोयान के जो वर्ड होते हैं एकदम शार्प होते हैं और चेहरे पर एकदम कोल्ड स्माइल, जिससे लोगों को लगा कि जोयान अब भी एकदम शांत है। यहाँ तक कि जोयान की एक कोल्ड और शांत स्माइल ओल्ड मैन के दिल में भी फ्लक्चुएशन की लहरें पैदा कर रही थी, जिससे वो दबा भी नहीं पा रहा था। जिसके बाद ये ओल्ड मैन तुरंत ही कहता है, तुम जिद्दी लड़के, मैं लिनसॉ ये देखना चाहता हूँ कि क्या तुम्हारा मुंह जितना स्मार्ट है तुम्हारी ताकत उतनी ही स्मार्ट है। ओल्ड मैन की बातों को सुनकर जो यान की आंखें सिकुड़ चुकी होती हैं। वो जानता था कि आज ये लड़ाई तो होनी ही है, लेकिन वो ये भी जानता था कि लिंसा के खिलाफ जीतने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं। इस एरिया पर चढ़ने और मोर सरनेम वाले बंदे को मारने के बाद जोयान ने उसके साथ शुरुआत से ही लिनबाओ से लेकर लिनबू और फिर लिंसी और अब लिनसॉ के साथ एक के बाद एक लड़ाई लड़ी थी, जिनमें से एक को अभी उसने मारा भी था। जॉन तीन लड़ाइयों से गुजर चुका था। हालांकि लिन बाओ के साथ फाइट में जोयान को ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। लिन हु, खास तौर पर लिंसी, इनने जोयान की काफी एनर्जी और स्पिरिचुअल पावर यूज की थी। यहाँ तक कि ये भी कहना होगा कि जोयान का जो फ्लेम मंत्रा है जो हुआंग लेवल के स्टार्टिंग लेवल पर आ चुका है, उसी के कारण है कि जोयान की बैटल क्वीन की ऑब्जर्व करने की स्ट्रेंथ और यूज करने की स्ट्रेंथ में अभी भी बैलेंस है। इसीलिए जॉन ज्यादा टेंशन में नहीं था, क्योंकि बैटल हुई की अभी भी काफी लंबी चौड़ी खपत थी। ये जॉन के लिए अभी भी एक सिर दर्द होता है। जॉन की जो अपनी ताकत और स्पिरिचुअल पावर थी अभी तक ठीक नहीं हुई थी, इसीलिए लिंसो का सामना करते हुए जो यान जिसकी ताकत ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है फिलहाल उससे फाइट नहीं करना चाहता था। दोस्तों इस टाइम पे लिंसो ने आसपास की एनर्जी को कंडेंस करना शुरू कर दिया था, जिससे बुम बाम की आवाजें लिंसा के आसपास फैलने लगती है। साथ ही उसके एटमॉस्फेयर में ये सब कंडेंस हो चुका होता है। लेकिन बेशक जोयान भी यहाँ पे यूजलेस नहीं बैठा था। हालांकि जॉन को पता था लिंसा और उसके बीच पावर में बहुत बड़ा अंतर था, इसलिए जॉन ने अपने फ्लेम मंत्रा को एक्सट्रीम लेवल पर एक्टिवेट करते हुए घुमाना शुरू कर दिया था, जिससे वो जो जॉन का वर्टेक्स होता है ब्लैक होल की तरह आसपास के एटमॉस्फेयर की एनर्जी अब्जॉर्ब करना शुरू कर देता है। जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है, अगर आप मुझे मारना चाहते हैं तो आपको भी एक खूनी कीमत चुकानी होगी। जैसे ही लिंसा और जोयान अनियंत्रित तरीके से एनर्जी को लूट रहे होते हैं, आसपास के वर्ल्ड और प्लेस में कैयोस छा गया होता है। प्लेस अनबैलेंस हो चुके होते हैं और इस मूवमेंट हेवन और अर्थ की एनर्जी उबलने लगी होती है और पावरफुल एनर्जी वेव्स हर जगह फैलने लगी होती है। जिसके बाद वो तुरंत ही कहते हैं, लड़के मैं तुम्हें दिखाता हूँ हाई लेवल क्या है। और इतना कहने के बाद ओल्ड वॉइस सुनाई देती है, कांग लिन जियान, आकाश को निकल लो, धरती को फाड़ दो, तेरे बाप की है ना। इस समय लिन फैमिली के जो स्ट्रॉन्ग लोग होते हैं वो यहाँ पे एल्डर लिंसो के इस अटैक को देखते हुए कांपने लगे होते हैं। वो तुरंत ही कहते हैं, ये लड़का सच में आज बहुत ज्यादा बदकिस्मत है। तभी जो यान उसकी तरफ देखते हुए कहता है, तो तुम्हें लिन फैमिली का थर्ड एल्डर कहा जाता है, क्या आपको लगता है कि आपका अटैक और आपकी बॉडी सबसे स्ट्रॉन्ग है? जॉन यहाँ हंस रहा होता है क्योंकि उसका फ्लेम मंत्र आसपास की सभी एनर्जी को स्वेलो कर रहा था और उसकी स्पीड कंटिन्यू तेज होती जा रही थी, जिससे एक अत्यंत डिस्ट्रक्टिव ऑरा रिलीज होने लगता है जो डिवोरिंग पावर शो कर रहा होता है। इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग डिवोरिंग पावर कि हेवन और अर्थ की जो एनर्जी होती है वो आसपास से तुरंत ही गायब हो जाती है। यहाँ तक कि जो एक तरफा बैटल लग रहा होता है, लेकिन ऐसा लग रहा था कि अब इस बैटल में कोई ट्विस्ट आने वाला था। यहाँ तक कि यह देखकर कि जॉन ने आसपास के एटमॉस्फेयर की एनर्जी अब्जॉर्ब करना शुरू कर दिया है, लिंसो के इगोइस्टिक इंप्रेशन गायब हो गए थे और उसकी जगह आ चुका होता है गुस्सा। वो तुरंत ही कहता है, लड़के चलो मेरे इस अटैक को आजमाओ। और इतना कहने के बाद लिंसा धीरे धीरे क्रिस्टल मेज पर अपने फिंगर्स को टैप करने लगता है। लिंसा की हथेलियों से iconic crystal layer handprint sign निकलता है जो पावरफुल एनर्जी फ्लक्चुएशन चारों तरफ फैला रहा था। एनर्जी का जो ये फ्लक्चुएशन होता है वो पूरे प्लेस को कांपने पर मजबूर कर देता है। जिसके बाद लिंसा तुरंत ही कहता है, जाओ। लिंसा ने गहरी सांस ली थी और उसका जो क्रिस्टल पाम था भिन भिनाते हुए जो यान की तरफ चला गया था। इस टाइम पे जो यान भी इस क्रिस्टल पाम को देखकर काफी खतरनाक खतरा महसूस करता है। तभी जो यान की फिंगर से व्हाइट कलर की एक लाइट अपीयर होती है, जिसके बाद जल्दी ही एक आवाज आती है, रेनकार्नेशन फिंगर। इस बैटल स्किल को यूज करने के बाद जॉन अभी भी टेंशन में होता है और फायर एम्परर फिश का यूज करता है। ये दोनों ही बैटल स्किल स्पेस में काफी फ्लक्चुएशन ला रहे थे। जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है, मेरे लिए इसे तोड़ दो।
यहाँ जॉन इस crystal layer light seal palm attack को कुचलने के लिए अपने फिंगर और फिस्ट अटैक का यूज करता है। हालांकि जॉन ने अटैक किया था, लेकिन जॉन को यह भी पता था कि लिंसा काफी स्ट्रांग है, लेकिन जॉन को यकीन था कि जब तक वो शांत रहेगा और अलर्ट रहेगा वो अभी भी इतनी आसानी से नहीं हारेगा। वो उसे तब तक नहीं दबा सकता जब तक कि जॉन फाइट बैक करने में असमर्थ ना हो जाए। जिसके बाद फिस्ट और फिंगर उस सील से जाकर टकरा जाती है और कई आंखों की नजर के नीचे एक चौंकाने वाली आवाज गूंज उठती है। साथ ही एनर्जी का एक स्ट्रॉम सा क्रिएट हो गया था और इस स्ट्रॉम को सेंटर में लेते हुए स्पेस धीरे धीरे डिस्ट्रॉय होने लगता है और पिच ब्लैक होल अपीयर हो जाता है। यह एकदम गहरा और अंधेरा होता है जो लोगों को ठंडक का एहसास करा रहा था। और उस ब्लैक प्लेस के अंदर पाम अटैक, फिंगर अटैक और वो हैंड प्रिंट साइन तीनों ही एक दूसरे से टकराकर गायब हो जाते हैं। अटैकों को और उनकी एनर्जी को इस तरीके से गायब होता हुआ देखकर सभी हैरान थे। यहाँ तक कि जो एल्डर होता है वो भी हैरान होते कहता है, इस बच्चे ने वास्तव में मेरे घोस्ट किंग सील को ब्लॉक कर दिया। लिंसा के इंप्रेशन अचानक ही उदास हो गए थे और उसे थोड़ा सा परेशान महसूस हुआ था। आखिरकार लड़ाई की पूरी की पूरी रेंज के बाद जो यान द्वारा प्रकट की गई जो पावर थी वो काफी भयानक थी। उसे ऐसे अपोनेंट को जल्द से जल्द खत्म करना होगा। वो फ्यूचर के लिए ऐसी परेशानियों को नहीं छोड़ सकता था। ये सोचकर लिंसा तुरंत ही एक्शन में आते हुए जोआन के ऊपर जोरदार प्रेशर डालता है और जोआन के सिर के ऊपर एक बड़ा सा हैंडप्रिंट साइन दिखाई देता है। यह दूसरी बार था जब लिंसो का लगातार घोस्ट किंग सील अटैक का उसने यूज किया था। पहला अटैक जोआन ने डिस्ट्रॉय कर दिया था अपने दो पावरफुल अटैकों का यूज करते हुए। हालांकि जोयान की स्पीड काफी शानदार थी, लेकिन जोयान की जो स्पीड थी उसका कंपैरिजन उसके सेम लेवल के वॉरियर से किया जा सकता था, तो कहा जा सकता था कि जोयान बेस्ट था, लेकिन उससे स्ट्रॉन्ग पर्सन के बारे में इसका कोई भी फायदा नहीं था। और ये देखकर कि लिंसा की हैंड प्रिंट साइन जोयान के ऊपर पड़ने वाली है, जोयान का इसका विरोध करने के लिए कोई भी बैटल स्किल यूज करने का पर्याप्त टाइम नहीं मिल पाया था। स्पिरिचुअल पावर भी खत्म हो चुकी थी और स्पिरिट अटैक भी जोयान नहीं कर सकता था। और क्योंकि जोयान को पता था कि अब वो बैटल स्किल परफॉर्म नहीं कर सकता, तो उसकी आंखों में दिखाई देता है एक पागलपन। जॉन तुरंत ही अपनी एम्परर बॉडी और निर्वाणा फायर बॉडी को अपीयर करता है। 23 टाइप की जो फ्लेमें होती हैं वो तुरंत ही उस फ्लेम को फायर वाटर बर्निंग फ्लेम के साथ फ्यूज कर देता है जो उसे एशियंट कॉन्टिनेंट में मिली थी, जो चमकते हुए पूरी तरीके से ग्लो करते हुए जो यान की बॉडी के ऊपर एक आर्मर बना लेती है। इससे पहले कि जॉन स्टेबल हो पाता, लिंसा का अटैक जॉन के ऊपर होने वाला था, लेकिन यहाँ जॉन से टकरा पाता उससे पहले ही जो यान के आसपास की जमीन टूटने लगती है और बिखरने लगती है। इस अटैक के प्रेशर को भी अपने आप में खतरनाक कहा जा सकता था। जॉन के आसपास का पूरा एरिया ही वाइड में ब्रेक हो चुका होता है, लेकिन उसी टाइम पे आवाज आती है, स्पेस फ्रीजिंग। जैसे यह वर्ड आया होता है स्पेस जम गया होता है और जुआन को एहसास हुआ कि उसके चारों ओर एक बड़ा स्थान पूरी तरीके से स्टेबल हो चुका था। यहाँ तक कि सिक्स स्टार डाउडी की स्पेस फ्रीजिंग स्ट्रेंथ अपने आप में अनबिलीवेबल थी। यह देखते हुए कि उसके चारों तरफ का जो स्पेस था लिंसा द्वारा फ्रीज कर दिया गया था, इसीलिए जॉन अपने यूज के लिए हेवन और अर्थ की एनर्जी को यूज नहीं कर सकता था। और इतना ही नहीं, उसकी बॉडी भी फ्रीज हो चुकी थी, जिससे जॉन हिलडुल भी नहीं सकता था। अब इस सिचुएशन में जॉन जो कर सकता था वो इतना ही था कि इस सिचुएशन में स्टेबल रहकर दूसरों के अटैक का इंतजार करे। इसीलिए जॉन जो अटैक पहले करने वाला था या अटैक करना पसंद करता था, वो बेहद दुखी महसूस करता है। उसे सिक्स स्टार डाउडी लेवल के वर्ड के पावर के सामने वास्तव में वीक महसूस हो गया था। आखिरकार कॉन्टिनेंट में फाइव स्टार के ऊपर वाले लोगों को स्ट्रॉन्ग पावर हाउसेस के तौर पर काउंट किया जाता है, जो कि फैमिली के रियल बैकग्राउंड और फाउंडेशन के तौर पर भी माने जाते हैं। हालांकि कॉन्टिनेंट में बहुत से पावरफुल डाउडी लेवल के वॉरियर एक फैमिली में होते हैं, लेकिन ऐसे बहुत से नहीं होते जिनकी पावर फाइव स्टार के ऊपर जा चुकी हो। और यही एक रीजन है कि फाइव स्टार के नीचे आप अपनी पावर को बढ़ाने के लिए अदर चीजों का यूज कर सकते हैं, जबकि उसके ऊपर की पावर के लिए आपको वास्तव में टैलेंटेड होना चाहिए और आपको एसेंस की और ओरिजिन की समझ होनी चाहिए। फाइव स्टार डाउडी बनने के बाद अपनी पावर का सुधार करना इतना भी आसान नहीं है और यही एक रीजन है कि एशियन कॉन्टिनेंट में भी बहुत कम फाइव स्टार डाउडी लेवल के ऊपर के लोग हैं। हालांकि अगर फाइव स्टार डाउडी के एग्जाम्पल के तौर पर क्वांटिटी को समझा जाए तो एक हजार लेट स्टेज के अगर डाउडी हैं तो अगले कुछ सालों के अंदर उनमें से आपके हाथ की उंगलियों में से भी कम लोग नेक्स्ट लेवल यानी कि सिक्स स्टार पर पहुंच पाएंगे, जिससे यह देखा जा सकता है कि हाई लेवल के पावर हाउस बनने के लिए कितना ज्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। और यही एक रीजन है कि जॉन जब सिक्स स्टार के बंदे से लड़ रहा था तो अभी भी उसके अटैक का सामना कर पाना जॉन के लिए मुश्किल लग रहा होता है। और अगर जोयान कंटिन्यू इन अटैकों को झेलना चाहता है तो यह कहा जा सकता है कि जॉन के लिए इम्पॉसिबल था। दूसरे जोयान का जो फायर आर्मर था वो क्रिएट हुआ ही था कि लिंसा का गोस्ट किंग सील अटैक जॉन के ऊपर आ चुका होता है और जॉन के दांतों के किटकिटाने की आवाज आती है। हालांकि जॉन के आसपास की एनर्जी को और स्पेस को सील कर दिया गया था, इसीलिए जो यान अब फ्लेम आर्मर को भी बनाए रखने में कैपेबल नहीं था। इसीलिए इस अटैक की थोड़ी सी एनर्जी का सामना करने के बाद फ्लेम आर्मर गायब हो जाता है। लेकिन फिर भी क्योंकि ये फ्लेम कोई नॉर्मल फ्लेम नहीं थी, इसीलिए अभी भी इस फ्लेम ने इस घोस्ट सील के ज्यादातर एनर्जी को खत्म कर दिया था, जिससे यह सील अटैक भी थोड़ा सा इल्यूजनरी लगने लगा होता है। लेकिन यह सीधा ही जॉन की निर्वाणा फायर बॉडी के ऊपर गिरता है। हालांकि जॉन की डाउडी निर्वाणा एम्परर बॉडी पावरफुल है, लेकिन जॉन ऑब्वियसली इस अटैक का सामना आसानी से नहीं कर सकता था, इसीलिए यह अटैक सीधा ही जॉन की बॉडी पर जाकर गिरता है, जिससे जॉन की बॉडी कांपने लगती है और चेहरा पीला पड़ जाता है और जॉन खून की उल्टी कर देता है। और जो यान को लगी चोट से यह देखना मुश्किल नहीं था कि जो यान हार गया था। यहाँ तक कि नीचे लड़ाई देखने वालों के दिल में जॉन की हार के बावजूद भी जॉन को देखते हुए एक रिस्पेक्ट थी।
एक अपने से क्रॉस लेवल पर इतने स्ट्रॉन्ग पर्सन के साथ इतने लॉन्ग टाइम तक लड़ने में कैपेबल होना ये दिखाने के लिए काफी था कि जॉन की फाइटिंग स्ट्रेंथ, एक्सपीरियंस और इंटेंट और तरीके कितने खतरनाक हैं। लेकिन सभी को इस बात पर भी अफसोस था कि अब ये जो लौंडा है जो कुछ सालों बाद पॉपुलर होकर एक स्ट्रॉन्ग पर्सन बन सकता था, बैड लक था कि वो आज यहाँ मारा जाएगा। तो बाय बाय थ्रेन फैमिली, अब इसी के साथ ये एपिसोड यहीं एंड करेंगे और इनके इस अफसोस को यहीं छोड़ देते हैं। देखते हैं कि क्या जॉन मारा जाएगा या मार देगा इन सभी को। तो जो भी होगा देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड पे। Good night family, bye bye.